Hi everyone, my name is Nikhil and आज हम लोग बात करने वाले हैं कि जो Market Crash हुआ है 2022 में, इसमें आपको क्या करना चाहिए। और ये जो आपको चार्ट दिख रहा होगा ये है मॉस्को का एंड रशिया का। जब कल मार्केट खुला था वो अराउंड अराउंड माइनस फोर्टी सिक्स परसेंट खुला था। आप समझ रहे हो कि जो रशिया का पूरा मार्केट है वो हाफ हो गया एकदम से, ठीक। तो ये बहुत बड़ी बात है क्योंकि रशिया है एक वॉर का पार्टिसिपेट जो करा है एक कंट्री ने, उसमें एक रशिया है, दूसरा यूक्रेन है, तो इन दोनों के मार्केट्स में सबसे ज़्यादा असर पड़ना है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि जो बाकी के वर्ल्ड मार्केट्स हैं वो बच जाएंगे, राइट। तो रशिया ने कहाँ पे सपोर्ट लिया है, जो उसका कोविड का लो था, ठीक। तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि टेक्निकल्स हर जगह कहाँ आते हैं, तो जिसने यहाँ पे बाई करा वो ऑलरेडी एक प्रॉफिट में बैठा हुआ है, ठीक। अब ऐसा तो होने नहीं वाला कि रशिया ख़त्म हो जाएगा, ठीक। यूक्रेन भले ही ख़त्म हो सकता है लेकिन रशिया ख़त्म नहीं हो सकता कभी, ठीक। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं कि हम लोग को करना क्या है निफ्टी के अंदर, ऑलराइट। ओके, तो सबसे पहले इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आप देख सकते हो कि एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट था, वो था 1600 800 का, जो कि इस समय ब्रेक हो चुका है, ठीक। और वो भी गैप डाउन ब्रेक हुआ है और उसके बाद भी बहुत ज़्यादा हाई लेवल पे इसकी वीकनेस आपको दिख रही होगी यहाँ पे, ठीक, जो कि इस कैंडल में आपको साफ साफ पता चल रहा है कि क्या हुआ है निफ्टी के साथ। अब थोड़ा और आगे बढ़ते हैं और इसका जो प्रीवियस एक सपोर्ट था जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट था वो भी ब्रेक हो चुका है एंड वो था 16,400 जो कि इस लेवल का था। तो ये इंपॉर्टेंट जो सपोर्ट था वो ब्रेक हो गया, ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट ब्रेक हो गया। अब आगे करें क्या निफ्टी में, कहाँ तक जा सकता है निफ्टी, ये हम लोग देख लेते हैं। एंड then मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपको इस समय कौन से स्टॉक्स बाई करना चाहिए, करने भी चाहिए या नहीं करने चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये जो आपको बहुत कम लोग बताते हैं कि कब स्टॉक्स बाई करने हैं कब नहीं करने हैं। तो हम लोग इसका नेक्स्ट सपोर्ट देख लेते हैं। सबसे पहले तो ये जो प्रीवियस सपोर्ट्स हैं इसे मैं हटा देता हूँ ताकि आप लोगों को कन्फ्यूजन ना हो लाइन्स के साथ। तो सबसे पहले जो मुझे सपोर्ट दिख रहा है वो है ये कंसोलिडेशन, ठीक, जो कि अराउंड 15,900 के आसपास है, विच इज़ आप 16,000 ले सकते हो क्योंकि ये एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट भी है और ये एक कंसोलिडेशन का भी सपोर्ट है जो कि हायर साइड है कंसोलिडेशन का। ना इसके बाद क्या हो सकता है, अगर बहुत ज़्यादा शार्प मोमेंटम आता है तो ये सपोर्ट भी टेस्ट हो सकता है विच इज़ अराउंड 15,500। तो ये जोन है, इसके आगे मैं आपको कुछ नहीं बताने वाला कि कहाँ तक जा सकता है कहाँ तक नहीं, लेकिन ये जोन है जिस पे आप अपना नज़र रख सकते हो, ध्यान बना सकते हो उस जोन पे। अब एस जी एक्स निफ्टी आपको शो कर रहा है कि आज मार्केट में 300 पॉइंट का अपसाइड होगा, ठीक। अब 300 पॉइंट का अपसाइड का मतलब ये नहीं है कि आप लोग गाड़ी मिस कर दोगे या फोमो में आप लोग आ जाओ। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो सपोर्ट था इसका, हो सकता है कि ये आके इसे रिटेस्ट करे एंड then वापस से नीचे फॉल करे। या एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो अभी आपको दिखेगी, अगर आ, मैं इसमें एक 200 EMA लगा के दिखाता हूँ आपको। Okay so guys as you can see कि ये जो 200 EMA है ये ब्लैक कलर का है एंड ये 50 EMA है जो कि ब्लू कलर का है। तो अब यहाँ क्या हो सकता है, जितना मुझे एक्सपीरियंस है, जितना मैंने देखा है, निफ्टी यहाँ से वापस बाउंस बैक करेगा और 200 EMA ही पे रेजिस्टेंस लेगा। यहाँ पे अगर इसको ऊपर जाना होगा ये कुछ टाइम कंसोलिडेट करके ये ट्रेंड लाइन ब्रेक कर देगा। अगर ऐसा नहीं होता है देन ट्रस्ट मी ये नीचे आएगा और 16,000 को टेस्ट करेगा, बड़े आराम से ये चीज़ हो सकती है। और इस समय के कंडीशंस को देख के ऐसा बहुत ज़्यादा मुझे पॉसिबल लग रहा है कि ये होना है। ऑलराइट, तो आप लोग को बाई कब करना है, कोई भी स्टॉक अगर आपको बाई करना है वो स्टॉक में आपको ज़रूर एक चीज़ देखनी है जो कि है उसके फंडामेंटल्स। अगर वो अच्छे हैं तभी आप ले सकते हो। जो मेरी एक Long Term Stocks की playlist है, मैं यहाँ पे उसका वो डाल दूंगा लिंक, आप उस पर जाके देख सकते हो कौन से स्टॉक्स अच्छे हैं एंड किस प्राइस पे लेना चाहिए। अब किस प्राइस पे लेना चाहिए उस पर भी एक चीज़ है, जैसे यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि निफ्टी अगर 15,500 और 16,000 के आसपास आता है तो आपको ये नहीं करना है कि निफ्टी यहाँ आया आपने बाई कर लिया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। निफ्टी जब नीचे आएगा वो वहाँ पे वापस एक अपसाइड शो करेगा और उसके बाद वापस से नीचे आएगा। जब ये डबल बॉटम बन जाएगा, क्रिएट हो जाएगा, देन इसकी नेक लाइन जब ब्रेक होगी तब आपको बाई करना है, ठीक। अगर आप समझ रहे हो तो अच्छी बात है, अगर नहीं समझ रहे हो आप तो मुझसे कमेंट में पूछ लेना, मैं हर कमेंट का अच्छे से रिप्लाई करता हूँ। सो यहाँ पे एक हम लोग चीज़ देख लेते हैं कि मैं किस चीज़ की बात कर रहा हूँ। सो, जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो आप लोग पहले ध्यान से सुन लेना एंड उसके बाद अगर कोई कन्फ्यूजन हो तो ही कमेंट में मुझसे पूछना। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि जो कोविड का फॉल हुआ था ये काफ़ी ज़्यादा शार्प फॉल था, ठीक। अब जो बहुत ज़्यादा Long Term के इन्वेस्टर्स हैं जिन्हें अराउंड तीन से पाँच साल का अपना होराइजन रखना है, वो ज़रूर यहाँ पे कहीं पे भी बाई कर सकते थे, ठीक। उन्हें जो प्राइस अच्छा लगता है वो वहाँ पे बाई कर सकते थे। बट जिन्हें अपना कैपिटल को सेफ रखना है और वो निकालना चाहते हैं अगर अपना stock market से कैपिटल, और उनका कैपिटल ऐसा नहीं है कि जो वो रख के छोड़ सकते हैं बहुत लंबे टाइम के लिए, उन्हें क्या करना चाहिए मैं ये बता देता हूँ। जब ये निफ्टी का फॉल आया, एकदम शार्प फॉल था, कुछ भी यहाँ पे जो ये ग्रीन ग्रीन कैंडल्स आपको दिख रही हैं, ये एक तरीके का फेक जंप था, ठीक, जिसे हम लोग डेड कैट जंप बोलते हैं। तो यहाँ से ये पूरा नीचे फॉल करा, देन इसने ऊपर जाने का ट्राई करा, एक हाई बनाया, ठीक। अब डाउन ट्रेंड में क्या होता है कि जब मार्केट नीचे जाता है वो पुल बैक लेता है, फिर नीचे जाता है, फिर पुल बैक लेता है, फिर नीचे जाता है, ये होता है डाउन ट्रेंड। अब अप ट्रेंड आता कैसे है? जब ये नीचे जाके अपना प्रीवियस हाई तोड़ देता है तब आता है अप ट्रेंड की स्टार्टिंग होती है, ठीक। तो यहाँ पे क्या हुआ कि नीचे आया, ये इसने हाई बनाया एंड देन फिर से नीचे आया और उसके बाद इसने अपना हाई तोड़ दिया। यहाँ पे आप देख सकते हो कि मार्केट यहाँ पे स्ट्रांग हो चुका था, ठीक। तो आपको अपने स्टॉक्स में सो यहाँ पे जब आप देख रहे हो कि इसने इसका हाई ब्रेक कर दिया था, देन क्या हुआ यहाँ पे, यहाँ पे भी वही सेम चीज़ हुई कि यहाँ पे कंसोलिडेशन हुआ तीन चार दिन का एंड फिर ब्रेकआउट आया, फिर मार्केट नीचे आया एंड यहीं पे जाके इसने सपोर्ट लिया। तो ये भी एक काइंड ऑफ डबल बॉटम बन गया जो आपको दिख रहा होगा, ठीक। ये है डबल बॉटम जो आपको दिख रहा होगा। तो जब भी मार्केट में ट्रेंड रिवर्स होना होता है, एक ऐसा ही कंडीशन आता है जहाँ पे आपका प्रीवियस हाई ब्रेकडाउन ब्रेकआउट होता है। तो आपको यही इस समय भी निफ्टी में चेक करना है कि ऐसा हो रहा है कि नहीं, और जिस दिन ऐसा होता है आप उसमें बिंदास कोई भी पोजीशन बना सकते हो, राइट। लेकिन करेंटली मैं ये नहीं कहूँगा कि आप यहाँ पे खरीद लो। अगर आप Long Term इन्वेस्टर हो आप ले सकते हो कहीं पे भी, क्योंकि आपका होराइजन ही पाँच से दस साल है या तीन साल है, तो यहाँ से कम तीन साल में तो आराम से निफ्टी को अपना हाई ब्रेक करना ही है फिर से, ठीक। या फिर कंसोलिडेशन भी होगा तब भी अपने ऑल टाइम हाई तक तो जाएगा ही एक बार तीन साल के अंदर, ये मैं बता रहा हूँ। अगर शॉर्ट टर्म में आपको गेनिंग करनी है या किसी भी स्टॉक में आपको गेन करना है तो आप स्टॉक वाइज देखो कि कौन अपना प्रीवियस हाई ब्रेक कर रहा है। निफ्टी का प्रीवियस हाई मैं क्या कहूँगा आपसे कि जब यहाँ पे आ, हम लोग का 16,800 लेवल क्रॉस हो जाता है, क्योंकि ये बहुत बड़ा रेजिस्टेंस बनने वाला है, क्योंकि ये बहुत अच्छा सपोर्ट था पहले। तो जब ये क्रॉस होके इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देता है निफ्टी, देन आप इसमें हल्का सा बुलिश हो सकते हो। एंड तब तक तो आई थिंक कि वॉर की कंडीशंस भी काफ़ी कम हो जाएंगी, तो फिर हम लोग देख सकते हैं कौन से स्टॉक्स हम लोग के लेने हैं, कौन से नहीं लेने। ओके, नाउ ये बैंक निफ्टी का चार्ट है। अब इसमें क्या कर रहा है, इसमें भी आप एक चीज़ देख सकते हो कि यहाँ पे हुआ क्या है, इसका 50 ई एम ए ब्रेक हो चुका है, 200 ई एम ए ब्रेक हो चुका है एंड नाउ ये रेजिस्टेंस की तरह काम करने वाले हैं ये दोनों, बट 50 ई एम ए छोड़ देते हैं और 200 ई एम ए पे ज़्यादा ध्यान देते हैं। तो हो सकता है कि ये आज यहीं से रिटेस्ट करके वापस नीचे आ जाए। एंड आपका जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट है वो है 34,000 का। यहाँ आप अपनी बाइंग स्टार्ट कर सकते हो, क्योंकि ऑलरेडी जो बैंकिंग स्टॉक्स हैं वो बहुत ज़्यादा बीटन डाउन है, ठीक। तो यहाँ आप अपनी बाइंग स्टार्ट कर सकते हो, लेकिन उन्हीं स्टॉक्स में जो अगेन अपना प्रीवियस हाई ब्रेक कर रहे हो, ठीक। ये आपको ट्रेंड अगर समझ में आया हो तो अच्छी चीज़ है, अगर ना आया हो तो आप मुझसे कमेंट में बोल देना, मैं इसके ऊपर एक अच्छे से पूरा डिटेल्ड वीडियो बना दूंगा कि ट्रेंड रिवर्सल क्या होता है, ठीक। एंड वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको सीखनी ही पड़ेगी आगे चल के। तो यहाँ पे हम लोग बैंक निफ्टी का अगर चार्ट देखते हैं तो आपको दिख रहा होगा कि 34,000 एक सपोर्ट है एंड उसके बाद यहाँ से अगर ब्रेकडाउन आता है तो ये छोटे छोटे सपोर्ट्स और हैं, लेकिन मेन सपोर्ट जो आपको दिख रहा होगा वो यही लेवल है जो कि अराउंड 30,000 के आसपास है। तो इतना फॉल मैं इस समय एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ, बट एक्सपेक्ट द अनएक्सपेक्टेड, क्योंकि मार्केट में कुछ भी हो सकता है, ठीक। तो इस समय काफ़ी आप लोग को ध्यान देना है, किसी भी स्टॉक को नहीं ले लेना है जो कि फंडामेंटली वीक है, उन पर तो बिल्कुल भी नज़र आपको डालनी ही नहीं है, उन्हें लेना ही नहीं है। लेना सिर्फ उन स्टॉक्स को है जो कि अपना प्रीवियस हाई ब्रेक कर रहे हैं और उनका फंडामेंटल भी अच्छा है, ठीक। तो आई होप कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर इस वीडियो से आपकी ज़रा सी भी हेल्प हुई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो एंड अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो आप अभी सब्सक्राइब कर सकते हो। तब तक के लिए हम लोग मिलते हैं इसी ऐसे ही किसी अच्छे से वीडियो में। सो गाइज गुड मॉर्निंग अगर सुबह देख रहे हो आप लोग, क्योंकि uh, ये मैं मार्केट आज से जस्ट एक घंटा पहले ही रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो फिर uh, मिलते हैं फिर किसी ऐसे अच्छे से वीडियो में, तब तक के लिए बाय। सो जो लोग अभी तक वीडियो में रुके हुए हैं उनके लिए एक इंपॉर्टेंट बात कि आप इस समय जो न्यूज़ेस देख रहे हो कि जैसे 137 सिविलियंस यहाँ पे और सोल्जर्स जो कि शहीद हुए हैं, हम लोग कुछ भी बोल सकते हैं। सो, ये जो न्यूज़ेस हैं इनको आप अपने माइंड से हल्का सा दूर रखो। बस आप जानते रहो कि हो क्या रहा है दुनिया में, लेकिन इतना ज़्यादा डीपली किसी भी चीज़ में मत पड़ो कि आपका खुद का माइंड डिस्टर्ब हो जाए। ऑलराइट, तो आप लोग को ध्यान देना है किस पे, अपने काम पे, ठीक, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, दूसरा अपनी हेल्थ पे एंड तीसरा अपनी फैमिली पे। ये तीन चीज़ें आपकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा जितना भी आप अगर न्यूज़ देख रहे हो दिन भर बैठ के, जैसे मेरे कुछ फ्रेंड्स थे वो पूरा टाइम कोविड की ही चीज़ देखा करते थे बैठ के, तो उनका दिमाग भी कुछ टाइम के लिए ख़राब हो गया था। तो मैं आपसे यही कहूँगा कि जो भी क्राइसिस चल रहा है, क्राइसिस आप जानो, नॉलेज रखो आप उसके ऊपर कि हाँ हो क्या रहा है दुनिया में, लेकिन सिर्फ उसी में मत घुस जाओ, ठीक। आप अपने काम से काम रखो और ये सब चीज़ें आती रहेंगी जाती रहेंगी एंड ये सब कब ख़त्म हो जाएगा आके आपको पता भी नहीं चलेगा। और फिर आपको फोमो होगा कि आपने यार उस समय न्यूज़ पे ध्यान दिया और मेन चीज़ पे ध्यान नहीं दिया, अब आपकी न्यूज़ तो ख़त्म हो जाएगी एक टाइम के बाद, क्योंकि यहीं पे यही सेम सेम न्यूज़ आने लगेंगी कि ये सब एंड हो गया जो भी था और कैसे एंड हुआ। इस समय जैसे आपको न्यूज़ में दिख रहा होगा कि हो क्यों रहा है, राइट। जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा है कि why did Russia invade Ukraine, आगे चल के आपको दिखेगा कि how does the matter solve, ठीक। तो आपको ये सब जानने की ज़रूरत नहीं है, इतना ज़्यादा डीपली आपको नहीं देखनी है न्यूज़ेस, बस आपको इसी पे फोकस रखना है कि इस समय आपको करना क्या है stock market में भी और अपनी लाइफ में भी। तो गाइज़ अब चलता हूँ मैं, क्योंकि मार्केट ओपन होने वाला है, तो मिलते हैं फिर हम लोग।